babar azam ने इधर उधर नहीं करी बात। जब से पूछा गया कि भाई आप number 1 ODI side in the world हो, आपके ऊपर प्रेशर होगा, तो उन्होंने बिल्कुल वही बोला कि प्रेशर से ज्यादा हम कॉन्फिडेंट हैं, हम पे प्रेशर नहीं है।
तो फिर तो और धुक धुक होगी, क्योंकि इंडिया वर्सेस पाकिस्तान का जो मुकाबला है, टेंशन उससे पहले सर ऑलरेडी बढ़ चुकी है। जो हमें लग रहा था कि यार अब तो चलो सही है, मे बी बहुत ज़्यादा होगा तो केएल राहुल पहले मैच में नहीं होंगे,
उनसे यह नहीं पूछा गया था कि चांसेस अपने बताओ asia cup में, वर्ल्ड कप में। उन्होंने खुद ही बोला कि हम asia cup भी जीतना चाहते हैं, हम वर्ल्ड कप भी जीतना चाहते हैं।
लेकिन सवाल अब बड़े खड़े हो गए हैं। तो क्या लग रहा है आपको, जो कैंप प्रैक्टिस देखी हमने वहां पर, कुछ लग रहा है कि थोड़ी सी नर्वस एनर्जी या टेंशन वगैरह है?
सबसे पहले तो आप एक काम कीजिए एसी ऑन करवाइए।
जी,
गर्मी मतलब सिर्फ एसी की नहीं, जब से वो खबर मैंने आज सुनी मैं उसको डाइजेस्ट नहीं कर पाया हूं यार।
वो बंदा AC is full sir, खबर AC is full sir.
कहीं से भी घुमा फिरा के नहीं बोला, ये कोई ऐसे दिखा नहीं रहे हैं, उनको वाकई कॉन्फिडेंस है। हमने बहुत अप्स एंड डाउन्स देखे एज अ टीम, लेकिन पूरी टीम में यूनिटी है, कोई किसी को नीचे नहीं खींच रहा, कोई किसी की कामयाबी से जलता नहीं है। अब तो काम शुरू होगा असली, अब तो asia cup आया, अब तो वर्ल्ड कप आया इंडिया में।
इंडिया पाकिस्तान का मैच प्रेशर वाला मैच होता है और इसमें कोई दोराय की बात नहीं है। हर कोई जानता है कि इंडिया और पाकिस्तान की जो राइवलरी है उसके आगे एसएच की राइवलरी भी भाई आपकी फीकी पड़ जाती है।
यहां पर कॉन्फिडेंस झलक रहा है पाकिस्तानी टीम से, बाकी टीम्स के लिए भी मैसेज है और स्पेशली इंडिया के लिए मैसेज है।
रिसेंटली ये देखा गया कि जी पाकिस्तान की टीम प्रेशर में डालती है टीम इंडिया को।
हाँ, हम खुद ही अपने आप को प्रेशर में डाल लेते हैं, ये बात सही है
पाकिस्तान के अगेंस्ट हम अपने ऊपर प्रेशर में ले लेते हैं, अपने आप को हम प्रेशर में खेलते हैं और उसका फायदा पाकिस्तान को बहुत ज्यादा होता है।
भाई। प्रेशर तो होगा, ये तो हमें भी पता होगा, लेकिन जब कप्तान खड़ा हो जाए बोले कि प्रेशर नहीं है भाई, कोई बात नहीं, कॉन्फिडेंस से खेलो, तो एक एक्स्ट्रा बूस्ट मिलता है।
नहीं देखो, यहाँ पर कॉन्फिडेंस babar azam की बातों में झलक रहा है कि जी हमने इंडिया को हराया है, जिसमें रोहित थे, विराट हैं, सारे हैं, और हमने उनकी मेन टीम को हराया। कोई ऐसा नहीं कि B team C team, Pakistan ने इंडिया को हराया है रिसेंटली और उसी का कॉन्फिडेंस यहाँ पर झलक रहा है। तो टीम जिस तरीके से करके दे रही है babar azam को, हर सिचुएशन में कोई ना कोई नया प्लेयर आकर स्टेप अप करता है कि जी आज मैं मैच जिताऊंगा। बॉलर्स में आप देख लें, बैटर्स में देख लें, कभी शादाब जिता रहे हैं, कभी सलमान रन बना रहे हैं, ऊपर से इमाम रन कर रहे हैं, रिजवान के भी लास्ट ओडीआई में रन आ गए। तो ऑलमोस्ट अगर हम देखें पूरी टीम परफॉर्म भी कर रही है अंडर babar azam कैप्टनसी और रिजल्ट्स भी उनको मिल रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है ना कि जैसे babar azam बोल रहे हैं ना कि जी सबका हार्ड वर्क है, सबने मेहनत की और उसकी गवाही भी दे रही है, टीम के नंबर 1 पर खड़ी है। अब यहाँ से project world cup, project Asia cup जैसे भी जाता है, लेकिन नंबर 1 पर आ जाना और वहां पर रहना वो भी तो एक बहुत बड़ी बात होती है।
कहीं से भी पीछे हटने की बात, कहीं से भी घबराई हुई बात, कहीं से भी ये नहीं बोल रहे कि हम देख रहे हैं, हम अपना वो देखेंगे, कॉम्बिनेशन देखेंगे।
लेकिन इसमें एक चीज है, कॉन्फिडेंस जो मर्जी आप कह लें, आपकी टीम जीती है, जीत कर आ रही है, आपका कॉन्फिडेंस है, नंबर 1 बने हो।
हाँ, इसीलिए मैं बोलता हूं Babar Azam is a very good leader.
क्योंकि मैसेज बड़ा अच्छा देता है और कॉन्फिडेंट लगता है। जब खुद आदमी कॉन्फिडेंट लगता है लीडर ना, तो टीम भी घबराती नहीं है। तो इसने बहुत अच्छा babar azam ने आज एक मैसेज दिया है टीम को। मैं शुरू से बोल रहा हूं कि कम से कम कप्तान babar azam ने इस टीम को ऐसा माहौल दिया है जहां सारे के सारे प्लेयर्स जो है ना वो आते हैं, अपना हाथ खड़ा करते हैं, बोलते हैं भाई हम जिताएंगे मैच, और सबकी कंट्रीब्यूशन होती है। Everybody is equally responsible.
Is this the most ill prepared world cup India का? और आप asia cup लड़ने जा रहे हो। asia cup पिछले साल आप हार के आए, आपका सारा डगमगा गया। अब आप फिर asia cup से पहले आप फिर फंस गए हो। फंस कहां से गए हो? आपने तो टीम चुनी, चलो आपने अय्यर को और राहुल को चुन लिया, आपने प्रोविजनल भी कर दिया, बट यार ये सिलेक्टर और ये सारे फिजियो, कप्तान, कोच, ये क्या कर रहे थे? आपको संजू सैमसन को नहीं टीम में रखना चाहिए था।
इंडिया पाकिस्तान की टीम किसी दूसरे मुल्क से हार जाए, लेकिन जब टीम इंडिया पाकिस्तान से हारती है, पाकिस्तान इंडिया से हारती है, तो फिर हंगामा होता है। और दोनों मुल्क के अवाम यही चाहती है कि यार हम इंडिया से ना हारे और पाकिस्तान इंडिया के अवाम चाहते हैं हम पाकिस्तान से ना हारे, तो प्लेयर्स पर प्रेशर होता है। इंडिया के अगेंस्ट ऐसा नहीं है कि asia cup में पाकिस्तान की टीम अच्छे नहीं कर पाई है, चाहे सन 2000 की बात करें, चाहे 2004 की बात करें, वहां पर जब श्रीलंका में आखिरी बार श्रीलंका में टूर्नामेंट हुआ था 2004 में, तो हमें हार का सामना करना पड़ा था। तो भाई इन्होंने साफ तौर पर यह भी बोला कि जब आप अच्छा करते हो तो कहीं ना कहीं एक्सपेक्टेशन की जो हम बात करते हो बढ़ती है, और पाकिस्तान से यहाँ पर उम्मीदें लगाई जा रही है कि पाकिस्तान की टीम कहीं ना कहीं अच्छा करेगी और इंडिया और पाकिस्तान का फाइनल आपको देखने को मिलेगा, जिसकी हर कोई वहां पर उम्मीद लगाए बैठा है कि
इसलिए babar azam की ना as a captain, as a leader और as a ambassador of cricket respect होती है, कभी ब्रैग नहीं करता।
थम लगा ले पिंटू थम।
नेपाल के लिए उन्होंने कहा है कोई भी टीम हल्की नहीं होती, पाकिस्तान ने पहले भी फेस कर रखा है कि पाकिस्तान नेपाल गेम को लाइटली नहीं लेगी, कॉम्बिनेशंस को लेकर कि भाई वर्ल्ड कप के लिए माना गया कि यार यही कोर ग्रुप है आपका, तो उन्होंने कहा अगर कुछ नीड पड़ती है, वैसे मुझे जो हमारे asia cup का जो ये लाइनअप है ये पूरा सेटल्ड लग रहा है, अगर कुछ इफ्स एंड बट्स होता है एक आध खिलाड़ी को लेकर we will definitely consider it, लेकिन वर्ल्ड कप का भी मोस्ट लाइकली आपका यही वो कोर ग्रुप है राहुल। अगर babar azam 100 कर रहा है, पाकिस्तान जीत रही है, that means individually भी उसकी ब्रिलियंस है, इंडिविजुअली भी babar azam की तारीफ होगी, लेकिन कभी फोकस ये नहीं रहता मेरे रन आ जाएं। जो babar azam का क्रिटिसिज्म हुआ रेड बॉल क्रिकेट में, ओडीआई में तो आपने देखा टीम नंबर 1 बना दिया आपने, तो उसमें कोई सवाल ही नहीं था।
दोस्तों, babar azam ने asia cup के इफ्तिताही मैच से कबल प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि श्रीलंका में अफगानिस्तान के खिलाफ सीरीज़ अच्छी रही, जीत के मोमेंटम को बरकरार रखने की कोशिश करेंगे। babar azam ने मजीद कहा, किसी भी हरीफ टीम को आसान नहीं लेंगे, पूरा asia cup पाकिस्तान में होता तो खुशी होती, पाकिस्तान और भारत का मैच हमेशा ही अहम होता है। babar azam ने कहा, पाकिस्तान टीम पर तरह तरह की बातें हुई, किसी ने एतराज़ात की, किसी ने तारीफ़ भी की। हमारा फोकस क्रिकेट पर रहा, जिसकी वजह से वनडे में नंबर 1 टीम बने।
चैनल पे अगर आप नए हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब कर दें।